नमस्का साथिए। स्वागत करता हूं सबी का आपके अपने यूट्यूब डिक्र रखान पर मैं प्रसांद रहात रहा हूं wireless and mobile communication shukmi part eight इससे पहले हम लोग अभी तक wireless and mobile communication TCPU part seven तक डिस्कस कर चुके हैं और आप सभी ने उन वीडियो को नहीं देखें तो डिस्क्रिप्शन ने आपको wireless and mobile communication के नाम से playlist में की link मिल जाएगी वहाँ से आप दो सारे वीडियो देख सकते हैं साथ ही में जो electronics students 6 semester के चात्र हैं उनके लिए जो wireless and mobile communication तर्था के जो MCQ है इसी चैनल पर करवाया जा रहे हैं तो प्लीज आप उन सभी वीडियो को description में लिंक के जरूर देखें आपको link description मिल जाएगी वहाँ से आप उन सभी वीडियो को जरूर देखें जिसमें कि हर एक वीडियो में काफी ज्यादा important question discuss किया और साथ में जरूर धियान र definitely आपको काफी ज्यादा information मिलेगे और काफी ज्यादा important question मिलेंगे तो प्लीज उन सभी वीडियो को जरूर देखें description में आपको link मिल जाएगी आज का जो वीडियो हमारा है MCQ part 8 है इसे में हम 25 questions discuss करेंगे जो के exam के point obvious काफी ज्यादा important होंगे ठीक तो चलिए शुरू करते है आपको बीडियो पहला question क्या हमारा दिया गया है पहला question दिया गया है दो modulation techniques used for the mobile communication system during the world war second यानि तो त्यों वीडियो के दोरान mobile संचार प्रणालिक में प्रियुक्त किया जाने हो modulation तकनिकी काउंसी थी तो पहला option क्या थी amplitude modulation दूसरा अफसरा frequency modulation तिसरा आफसर आफसर दिया तो question number one जो दिया इसका right answer क्या होगा answer number B हो जाएगा क्या frequency modulation क्या हो जाएगा frequency modulation इस right answer हो जाएगा आप यह याद रखना कि फिर जो वरडवार two हुआ था कितने से कितने बीच में हुआ था तो यह हुआ था 1949 से लेके 1945 की बीच में हुआ था तो आपसे यह भी पूछ सकता कि 1940 या 1942 के टाइम मोबाइल संचार के प्रणाली में कौन सा modulation यूज क्या जाता था तो उस समय भी right answer क्या होगा answer B होगा frequency modulation इस right answer हो जाएगा थीक यूँकि उस समय यही हो था क्या जरूरी थोड़ो ना कि वरडवार two के नाम से पूछे एर के वाइस भी पूछ सकता है तो question number one question का राइट एंसर क्या हो जाएगा frequency modulation इस राइट एंसर ठीक next question बढ़ते हैं question number two question number two क्या दिया गया है introduce frequency modulation for the mobile communication system 1935 तो 1935 में मोबाइल संचार प्रणाली के लिए frequency modulation की शुरुवात की गई थी तो इसके option क्या दिया है पहला option दिया गया है एडिविन आर्म इस्ट्रांग दूसरा आपसंदिया अलबर्ट आइंस्टीन तीसरा आपसंदिया गय लिली ओ गय लिलेई चौथा आपसंदिया गया है डेविड बॉन तो question number two का राइट एंसर क्या हो जाएगा एडिविन आर्म इस्ट्रांग इस राइट एंसर क्या हो जाएगा अर्ज नमर और टू किलियर होगा नेक्ट कोशन बढ़ते हैं यानि DECT का فर्वाम या DECT का मतलब क्या होता है इसका अफ्क्षन क्या पहला है तेलेक्स दूसरा अफ्षन दे एमेर्जन्सी चल्वर टेलिफोन तीसरा आपसन दे डिज्टेल रिपेन चल्यार टेलिफोन तो कोश्चेनबर त्री जो दिया इसका रइट एंसर क्या होगा एंसर नबर सी हो जाएगा डिज्टल यूरोपियन कार्डलेस टेलिफोन इसे टेलिफोन हो जाएता ठीक तो कोश्चन अबर थीरी का राइट अंसर क्या होगा एंसर नबर सी हो जाएगा ठीक नेक्स्ट कोश्चन बढ़ते हैं कोश्चन नबर फोर क्या दिया गया है वर्ड फर्ष्ट सेलिफोन इसे टेलिफोन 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 इसे तो क्या होता है निपोट टेलीफोन और टेलीजर और टेलीघ्राफ यैंट त bushes Tina लव इंसी की दुविसयुख और सब सबसे पहला शिलिख करyourण सिस्टम टेवलप किया घा ψ था इस Elves No. 5 काया है पहला मैंस्ट किया है तो पहला सिनके प्षैसी न कान्सिट फार आ दूसरा आप संद्या फार रिसेविंग कास तीसरा आप संद्या इस्प्रेटिव आप दा लोकेशन आफ दा यूजर चौथा अपसंद्या आल अब दा एबब तो कोस्टेन आप 5 जो दिया इसका राइट एंसर क्या हो जाएगा एंसर नमर्डी हो जाएगा आल आप दा अब इस पहले वाले वीडियो आपको बता चुक है पीचेन का फूल फार्म क्या होता है तो प्लीज आप लोग कमेंट करके बताएगा कि पीचेन का फूल फार्म क्या होता ठीक नेक्स कोशन बढ़ते हैं कोशन नबर 6 में क्या दिया गया है दा 2G cellular system uses यानि कि 2G cellular system का उपियो करता है पहला आपसन क्या दिया है TDMA EFTD दूसरा आपसन क्या दा CDMA EFDD तीसरा आपसन क्या दिश्टल मौडलेशन फार्मिट और चौथा आपसन दिया आल अब दा एबब तो करीब ठीक कभाय था 1990 में ठीक और पूछ क्या रहा है 2G cellular system network यूज कैसा network यूज करता है तो CTMA भी यूज करता है CDMA भी यूज करता है digital modulation फार्मिट भी यूज करता है तो इस प्रकास राइट एंसर क्या हो जाएगा answer number D हो जाएगा all of the above is right answer हो जाएगा ठीक 6 number question का right answer क्या होगा answer number D is right answer हो all of the above ठीक question number 6 clear होगा आपका next question बढ़ते है question number 7 question number 7 क्या दिया गया है याने ADC is a 2G standard फार यानि ADC के लिए 2G मानक है पहला आपसन TDMA दूसरा आपसन CDMA तीसरा आपसन बोथ A and B चाथासन नाबदा एबब तो question number 7 जो इसका right answer क्या हो जाएगा answer number A हो जाएगा TDMA यानि कि जो NADC 2G standard मानक हो जाएगा यानि कि NADC का 2G standard हो क्या है TDMA TDMA based होता ठीक तो question number 7 का right answer क्या होगा answer number is right answer next question बढ़ते है question number 8 question number 8 क्या दिया गया है 2G standard 2G CDMA standard CDMA one support up to यानि कि 2G CDMA नामक CDMA one support का समर्थन करता है पहला आपसन क्या दिया 8 user दूसरा आपसन दिया 64 user तिसरा आपसन दिया 32 user और चौथा आपसन दिया गया है 116 user question number 8 जोगा उसका right answer क्या हो जागा answer number um next question number nine question number nine दिया है that 2G GSM technology uses a carrierрать spration off यानि कि 2G GSM technology में जो वाहा कैरियर होती हो कित्नी frequency होती है तो इसके आफसें किया पहला आफसें लिया 1.25 MHz, दूसरा आफसें 200 KHz, तीसरा आफसें 30 KHz, चौथा आफसें 300 KHz, तो question number 9 का जो right answer होगा, answer number B हो जागा 200 KHz जो right answer होगा, यहीं कि 2G GSM technology में जो carrier frequency होता है, carrier expression होता है, तो कितना होता, 200 KHz होता है, 200 KHz होता है, GSM का full farm क्या होता ह system mobile होता है, तो question number 9 आपका clear होगा, next question number 10, question number 10 क्या दियागा, 3G WCDM में also known है, यानि कि 3G WCDM में को किस रूप में जाना जाता है, इसके option क्या दियागा, पहला option दियागा, UMTS, दूसरा आफसें दियागा, DECT, तीसरा आफसें दियागा, DCS 1800, चौथा आफसें दियागा, ETACS, question number 10 जो होगा, उसका right answer, क्या होगा, answer number A हो जाएगा, right answer, क्या दियागा है, यानि 3G WCDM में किस नाम से जाना है, UEMTS के नाम से जाना जाता है, यानि universal mobile telecommunication system के नाम से भी जाना जाता, 3G WCDM में, आगे वाले question हैं समझाएंगे, WCDMA का मतलब क्या होता है, यहाँ पे WCDM में, जो 3G को जाना किस नाम से जाना जाता है, यह जाना जाता है, UEMTS, यानि universal mobile telecommunication system is right answer जाता है, ठीक, question number 10 के लिए और next question बढ़ते हैं, question number 11, question number 11 के दिए commonly used mode of 3G network, यानि कि 3G network में आम दरुपक किस mode को use किया जाता है, तो पहला आपसन किया, TDMA, दूसरा आपसन, FDMA, तीसरा आपसन, TDD, चौथा आपसन, FDD, तो जो question number 11 दिया गा, इसका right answer के होज़ा, answer number D हो जाएगा, FDD is right answer, यानि कि FDD जो होता है, ज्यादा तर 3G network में use किया जाता है, ठीक, तो इस प्रकासे question number 11 दिया गा, इसका right answer क्या होज़ा, answer number D हो जाएगा, जी FDD is right answer हो जाएगा, ठीक, आप लोग कमेंट करके बताएगा, जी FDD का full farm क्या होता है, नार्मल full farm आप लोग को पता होगा, क्या होता है, जी full farm है, काफी ज़्यादा बा WCDM में, यानि कि WCDM में के लिए आवस्यक नियुन्तम स्पेक्टरम आवन टन होता है, तो पहला असन किया 5 MHz, दूसरा असन 2 MHz, तीसरा असन दिया 500 MHz, और चौत्था असन दिया है 100 MHz, तो question number 12 है, इसका right answer होगा, answer number E हो जाएगा, 5 MHz is right answer होगा, क्या होगा, 5 MHz is right answer होगा question number 13, question number 13 क्या दिया है, what is the minimum data speed effort by 3G mobile technology to a slow moving user, यानि कि धीमी गत से चलने वाले उपवियों करता हो के लिए 3G network, 3G mobile technology में दी जाने वाली नियुनतम data speed क्या थी, तो इसके option क्या दिया है 128 Kbps, दूसरा असन दिया 384 Kbps, तीसरा असन दिया 2 Mbps, चौत्था असन दया 8 Mbps, त जाएगा ठीक, जो minimum user हो थे, यानि कि, जो slow moving user थे, उनके लिए जो data speed थी, 3G technology में कौन से थी, 384 Kbps की speed थी, ठीक, नेक्स्ट कोशन बढ़ते है, question number 14, नेक्स्ट कोशन, question 14 दिया है, what is the minimum data speed effort by 3G mobile technology for the stannery user, यानि कि stannery user के लिए, जो stannery user थे, उनके लिए 3G mobile technology में दी जान आपसन क्या था, 128 Kbps, दूसरा आपसन 384 Kbps, तूसरा आपसन 2 Mbps, और चौथा आपसन 58 Mbps, तो question 14 इसका जो right answer हो जाएगा, answer number C हो जाएगा, 2 Mbps is right answer हो जाएगा, ठीक, इस समय जो 4G जमाना है, इसमें तो हर एक बेक्ति के पास 2 या 10 G Mbps की speed मिलती है, यह 3G की जमाने म आपसन, इसका जाएगा, answer number C हो जाएगा, 2 Mbps is right answer, next question 15, question 15 क्या दिया गया है, यूमटेस जो, आपसन मोबाल, तेली कम्यूक्रीशन नेटवर्क, इस ए नेटवर्क यानि, UEMTS, जो इस जन जनेरेशन में, डेवलफ हो था, तो पहला आपसन क्या, तो पहला आपसन क पिस यूनिवर्स मोबाइल थेयर कम्यूकेशन नेटवर्ग तो सप्सक्राहई कर तो किस तो नियुकुल question number 16 question number 16 क्या दिया गया है question 16 दिया गया है to g c d reflective Уन चैवल ऐसंद्या अलबध कर दोत्त अबर तो कोश्चन नमबर जो 16 इसका रइट answer हमारा हो जाए answer नमर D हो जाएगा आलबदा एबब ठिक यानि कि 2G CDMA के और किस नाम से जाना जाता है तो IS 95 के नाम से जाना जाता है CDMA1 के नाम से जाना जाना जाता है फिर उसके बाद किया कि तीसरा आपसन किया जाएगा फर्स्ट जनरेशन CDMA यानि कि 2G में इसका फर्स्ट जनरेशन इसलिए इसके फर्स्ट जनरेशन CDMA भी कहा जाता है 술 जाहकरण C-DMA के नाम से जाना जाता है CDMA1 की नाम से जाना जाता है और आलाबदा एबब की नाम से भी जाना एता, तो question number 16 का right answer क्या हो, answer number D is right answer, ठीक, next question बढ़ते हैं, question number 17, next question, question number 17 क्या दिया गया है, question number 17 दिया है, इसका right answer क्या हो जाएगा, answer number B हो जाएगा, wideband CDMA हो जाएगा ठीक, एणि कि WCDMA का full farm क्या होता, wideband CDMA code division multiple access होता, ठीक, तो इस प्रकास हमें भी कहते हैं, WCDMA का full farm क्या होता है, wideband code division multiple access, तो question number 17 का right answer क्या, answer number B हो जाएगा, वाइड बाइंड CDMA इस राइट है ठीक नेस्ट कोश्चन कोश्चन पर 18 दिया गया है ACDMA 2000 इस जनरेशन नेटवर्क क्याने कि CDMA 2030 की जनरेशन के अंतरगत आता है तो यहां पर 2000 लगा हुआ 2000 से आपको पता चल जाएगा कि 2000 में कौन जनरेशन चल ला था तो एक बार इसका आपसन देख लेते हैं पहला आपसन क्या दिया गया है कि आपको फटा ही होगा कि 2000 में कौन जनरेशन हमारा आय था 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 थेरी जी आय था 2010 में 4G आया था 2020 में हमारा 5G आ चुका है ठीक तो तो कोश्चन नमर 18 है इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा एंसर नमर सी हो जाए है थाड जनरेशन इस राइट एंसर ठीक नेस्ट कोश्चन बरते हैं कोश्चन नमर 19 क्या दिया गया है इसका दूसरा नम क्या है तो कोश्चन नमर 19 का जो राइट आंसर हो जाएगा क्योंकि जो कोश्चन नमर 20 क्या दिया गया है वहां टार दा एडवांटेज आव दा क्या प्रगति आई है आप कोई पता होगा सीडियमे 2000 कब आया था सीडियमे 2000 आया था हमारा टूजी इसके टाइम यह लगभवा निन सो अस्य निन सो नबबे के करीब आया था टीक उननि सो नबबे के करीब आया था तो cdma1 and cdma2 यानि cdma2 हम कह सकते हैं इसको cdma1 cdma2 में क्या प्रगति हुई तो पहला आपसं क्या दिया गया है more battery life दूसरा आपसं दिया है frequency इसका राइट एंसर हमारा हो जाएगा यानिक डी हो जाएगा क्योंकि जो सीडी में 2000 उसमें मोर बैटली लाइब भी होती है आपसे नमर बी जो दिया फ्रिक्वेंसी बैंड फ्लेक्सिबिलिटी भी होती है आपसे नमर सी जो दिया हाईर काइपसिटी आफ वाइस डाटा ये भी होता है तो कोश्चन नमर ट्वंटी का जो ओवराल राइट आइंसर होगा एंसर नमर डी हो जाएगा आलाप दा एबब क्योंकि यह जो ऊपर तीनों फंक्सन दिया कि 2000 CDMA में दिया जाता है आप एक प्रकार से भी लिख सकते हैं जो CDMA1 और CDMA2 में डिफ्रेंस अगर कहा जाए तो अगर यह परामिटर आपको याद है तो उसका डिफ्रेंस भी डिसाइड कर सकते हैं क्योंकि CDMA1 में इसमें दिया बैटरी लाइफ उसमें देंस प्रकार से इसका पॉजिड लिखे हैं उसका अंतरा डिफाइन कर सकते हैं तो लए टिका राहे डी हो जाएंसर आलाप दा एबब ठीक नेक्स कोश्चन बढते हैं कोस्ट नमबर कोश्चन 21 दिया गाया विच इस दा 4G वर्जन आप CDMA 2000 टेक्नोलोजी यानि कि CDMA 2000 टेक्नोलोजी का 4G संस्क्राइड कौन सा है इसका पहला आशन दिया गया गोश्चन 21 इसका राइट एंसर हमारा हो जाए इसका राइट एंसर हमारा हो जाए एंसर नवर गया यूएम्बी इस राइट एंसर यानि कि जो 4G Sanskrit 4G Sanskrit यानि 4G version जो हमारा CDMA 2000 टेकनोलोजी का आया था उसमें क्या चल ला था UMB चल ला था यानि किस तक्नीप चल ला था किस टक्नोलोजी चल ला था UMB पे चल ला था था अब तो यह समय LTE पे चल ला है तब उसमें UMB पे चल ला था नेट्वर्क यानि कि 3G मोबाइल नेटवर्क में उप्योग की जाने वाली मल्टिपल एकस्ट तकनिकी क्या है पहला आशन टाइम डिवीजन दूसरा आशन फ्रिकॉंसी डिवीजन तीसरा आशन कोड डिवीजन चौथा आशन दिया नन यानि कि कोड डिवीजन तो कोड डिवीजन यानि कि 3G नेटवर्क मोबाइल नेटवर्क सिस्टम था उसमें कौन से मल्टिपल एकस्ट का यूज किया जाता था कोड डिवीजन मल्टिपल एकस्ट का यूज किया जाता तो आशें कोशन 22 के लिएर होगा next question 23 क्या दिया गाए what is the multiple access techniques used in a 3G mobile network क्यानि 3G mobile network में उप्यों की जाने वाली multiple access तक्निक की क्या है पहला आसन क्या time division दूसरा frequency division तीसरा code division चौथा आपसन नन आपदा एबब तो question number 23 भी हमें लगता repeat होगा question number 22 है इसका भी right answer होगा answer number D हो जाएगा code division multiple access CD हो जाएगा ठीक next question बढ़ते है question number 24 question number 24 क्या दिया गया है question number 24 कहा गया yes I am in a 3G network is called यानि की 3G network में sim को कहा जाता है पहला आसन micro sim दूसरा आसन nano sim तीसरा आसन u sim और चवथा आसन दिया आर sim तो जो question number 24 दिया इसका right answer हो जाएगा subscriber identification module जो हम sim यूज करते हैं ठीक और जो use sim का full farm होता है ultra subscriber identification module होता है तो question number 24 का जो right answer हो जाएगा वो भी answer number C होगा क्या होगा 3G network में जो sim यूज किया ते उसे क्या कहा जाता था use sim कहा जाता था यानि you yes I am कहा जाता था ठीक तो question 24 का right answer क्या होगा answer number C is right answer हो जाएगा next question बढ़ते है question number 25 क्या दिया गाया है दिया वहाट आर दा part of a 3G architecture यानि की 3G architecture के भाग क्या क्या है पहला आपसन क्या user equipment यानि की UEG से कहा जाता है दूसरा आपसन दिया radio access network यानि RAN कहा जाता है तीसरा आपसन क्या 3G network architecture के part होते हैं तो question number 25 का जो right answer होगा answer number D हो जाएगा आल अबदा एबब इस right answer हो जागा यानि की 25 का right answer क्या होगा answer number D होगा कि कौन कौन से 3G network के architecture होते है तो हमारा user equipment भी इसका architecture होता है A option आपसन नमर दो radio access network के नहीं RAN जो होता हो भी 3G network का architecture ही होता है आपसन नमर सी core network भी हमारा 3G network architecture का ही एक part होता है तो इस प्रकास से overall जो हमारा answer आएगा answer number D आएगा all of the above UE, RAN and code network की right answer हो जाएगा ठीक तो आज की इस वीडियो का question number 25 लाश्ट वीडियो था I hope question number 25 आपको समझ में आया होगा साथी में जो आज 25 question discuss किये गए है वो सारे आपको समझ में आया होंगे तो आसा करते हैं आपको वीडियो पसंद आए अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को like करें चैनल को subscribe करें तो अपने दोस्तों साथ जरूर share करें साथी में आप सभी साथियों के लिए एक important notification है वो notification यह है कि जिन ये students के पास elective subject के रूप में my control system है आप सभी को description में एक link मिलेगी लिंक का नाम होगा elective subject control system के नाम से link मिलेगी वहाँ पे आप क्लिक करके कम से कम 50 से 100 question आप लोग discuss कर सकते हैं टाइम के अभाव से हम आप सभी के लिए control system का वीडियो नहीं बना पाने इसके लिए मैं छमपरार्थी हूं लेकिन आप सभी के तैयारी करणा हमारी जिम्मेदारी है तो उसके लिए हम control system का MCQ की link description में दे देंगे प्लीज आप सभी से निवेदन है कि हर एक वीडियो का description जरूर चिक किया करें क्योंकि हर एक वीडियो कुछ ना कुछ ना कुछ नया मिलता है आपको हर एक वीडियो कुछ ना कुछ लिंक मिलेगी ठीक तो अब बताने को भूल यहाँ बात अलग क कि लेकिन आप लोग चेक जरूर किया किजिए जिससे आपकी अच्छी ताहरी कंट्रोल सिस्टम की अधरवाज और सब्जेक्ट की तो चली रही क्योंकि सारे वीडियो काफी important question के साथ बनी हुए हैं तो आप सभी वीडियो को जरूर देखें साथ ही में आप अपनी ताहरी करते रहें हम कोसिस यह करें कि 22 तारिक तक आप लोगों के वीडियो लाएं या फिर 21 तारिक तक ही वीडियो लाएं क्योंकि दियूरिंग दा एक्जाम नेशन आपको डिस्टरफ करना सही नहीं रहेगा अब उसमें आप सेलफ इस्टिडी करें ज्यादा बेटर रहेगा हम हम यही कहेंगे कि जो प्रियास वीडियो वह देखिए जो हमारे पीडियाफ आपको मिले हैं वह से आप इस्टिडी कीजिए तो 21 तारि तक हम वीडियो लाते रहेंगे आपके साथ डे बाइडे डेली एक ना एक दो वीडियो जरूर आएंगे तो आप लोग अच्छे पढ हो सके हो जाया ठीक तो आई होप आज कि इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में तक तक लिए जय हैं धन्यवाद